बच्चों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे। यह टॉपिक हमारे दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ है। आप सभी ने एक नारा सुना होगा, स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत। वहीं स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन रहता है। ये दोनों आपने कहीं ना कहीं सुने होंगे। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन रहता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब हम पूर्ण रूप से स्वस्थ होते हैं तो हमारा मन खुश होता है और हम जब खुश होते हैं तो हम जो भी कार्य करते हैं वह बहुत अच्छे से हो करते हैं। और बहुत अच्छे से जब हम कार्यों को करते हैं तो हमें उसमें सफलता मिलती है। स्वस्थ रहने के लिए हमें स्वच्छ रहना बहुत ज़रूरी है और स्वच्छता तब होगी जब हमारे आसपास किसी भी प्रकार की कोई गंदगी नहीं होगी। आप सोचिए, अगर हमारे आसपास गंदगी फैली हुई हो तो क्या हम स्वस्थ रह सकते हैं? नहीं, यानी स्वच्छता और स्वास्थ्य का सीधा सा संबंध है। आपके स्कूलों में समय-समय पर विभिन्न प्रकार के स्वच्छता से संबंधित कार्यक्रम किए जाते हैं। ऐसा ही एक कार्यक्रम है स्वच्छता पखवाड़ा, जिसके अंतर्गत आप सात दिनों तक विभिन्न प्रकार के गतिविधियों को करते हैं, जिसके माध्यम से आप स्वच्छ रह सकें, जिसके अंतर्गत आपको नाखून काटना, रोज नहाना, शरीर की सफाई करना और साथ ही साथ आपको ये भी सिखाया जाता है कि हाथ धोने के लिए अलग-अलग स्टेप कौन से हैं, यानी हाथ धोने के समय हम किस तरह के स्टेप्स का को फॉलो करें जिससे हमारे हाथ जो हैं वो अच्छे से साफ हो सके। वहीं लड़कियों को माहवारी के टाइम पर किन-किन बातों का ध्यान रखना है, उस नैपकिन को किस तरह से डिस्पोज करना है, ये सारी बातें स्कूलों में समय-समय पर सिखाई जाती हैं। कभी आपने सोचा है कि इस तरह की बातें स्कूलों में क्यों सिखाई जाती हैं? हम्म, ताकि हम स्वच्छ रहें और स्वस्थ रहें। बच्चों, जो टॉपिक पर भी हम बात करने वाले हैं, ये जो टॉपिक का उद्देश्य केवल परीक्षा में आए हुए प्रश्नों के उत्तर लिखने तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इस टॉपिक के दौरान हम जो कुछ भी सीखेंगे, यानी आज की बातचीत में हम जो कुछ भी सीखने वाले हैं, उन सभी बातों को हमें अपनी ज़िंदगी में, यानी रोज़ की ज़िंदगी में हमें उसे क्या करना है, अमल में लाना है। जब इसे हम अमल में लाएंगे तो हम एक बेहतर जीवन जी पाएंगे और अपने बेहतर पर्यावरण का भी निर्माण कर पाएंगे। रोज सुबह क्या इस तरह का गाना बजाते हुए ये गाड़ी आपके मोहल्ले या घर पर आती है? ये गाना बजाती हुई आती हुई गाड़ी घर घर जाकर क्या करती है? बिल्कुल सही, कचरा इकट्ठा करती है। इस तरह के पहाड़ क्या आपने कहीं देखे हैं?
बिल्कुल सही, इस तरह के पहाड़ आपने अक्सर शहर से बाहर या खुली जगहों पे देखे होंगे। ये पहाड़ किसका है? ये पहाड़ कचरों का है। ये कचरा आता कहाँ से है? तो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है कचरा और उसका प्रबंधन। ये टॉपिक हमसे बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है और हम ये जानेंगे कि कचरा क्या है, कचरे के कौन-कौन से प्रकार हैं, कचरा जो इकट्ठा किया जाता है उसको फिर बाद में अलग-अलग पृथक भी किया जाता है, इन्हें अलग-अलग किया जाता है, तो पृथक्करण कैसे किया जाता है, कचरों के कारण किस-किस प्रकार की समस्याएँ हो सकती हैं, कचरे के प्रबंधन के तरीके क्या हैं और कचरा प्रबंधन क्या है। कचरा प्रबंधन के लिए चार आर की बात कही जाती है, तो कचरा प्रबंधन के ये चार आर क्या है? हमारे भारत देश में कचरा एवं उसके प्रबंधन के लिए विभिन्न प्रकार के तरीके व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से किए गए हैं। तो इन व्यक्तिगत और सामूहिक प्रयासों को हम जानने का प्रयास करेंगे। बच्चों, दिन भर में हम बहुत सारे कार्यों को करते हैं और उन कार्यों को करने के लिए बहुत सारी वस्तुओं का उपयोग भी करते हैं और उन कार्यों को करने के दौरान ही हम कचरा भी उत्पन्न करते हैं। तो आप स्वयं एक सारणी का निर्माण करें और उस सारणी में आप अपने द्वारा किए गए दिन भर के कार्यों और उससे उत्पन्न होने वाले कचरों को लिखिए। ये सारणी कुछ इस तरह से बनाइए, यानी आपने दिन भर जो भी कार्य किया उस कार्य के दौरान जो भी कचरा उत्पन्न हुआ उस कचरे को आपको इस सारणी में इस तरह से लिखना है। जैसे हम सभी फल और सब्जियों का उपयोग करते हैं, तो सब्जियों और फलों के जो छिलके हैं वो हमारे लिए कचरा है, तो उसको हमने सारणी में लिखा। इसी तरह से विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का, प्लास्टिक की वस्तुओं का उपयोग करते हैं, तो प्लास्टिक की जो टूटी-फूटी वस्तुएँ हैं वो क्या है, कचरा है। तो बच्चों, आपको स्वयं इस सारणी का निर्माण करना है और इस सारणी में आपको उन सारे कचरों के नाम लिखने हैं जो आप दिन भर में उत्पन्न कर रहे हैं या आपकी गतिविधि के कारण जो उत्पन्न हो रहा है वो कचरा, उसके नाम आपको यहाँ पर लिखने हैं। जब आप इस सारणी को बना लेंगे तो आप इस सारणी को ध्यान से देखेंगे और आप स्पष्ट रूप से दो चीज़ें देख पाएंगे। पहला, इस सारणी में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका उपयोग दोबारा आप नहीं कर सकते। वहीं इस सारणी में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका उपयोग आपके द्वारा नहीं किया जा सकता परंतु उसी चीज़ का उपयोग किसी अन्य के द्वारा किया जा सकता है। तो इस सारणी में कुछ ऐसी चीज़ें आपको मिलेंगी जिनका उपयोग आप दोबारा स्वयं कर सकते हैं। जैसे कांच की बोतलें या प्लास्टिक के जो कंटेनर होते हैं, इनका उपयोग अपने घरों में आप बागवानी के लिए कर सकते हैं। इसी सारणी में आपको कुछ ऐसी चीज़ें मिलेंगी जिनका उपयोग आपकी ज़िंदगी में नहीं है, लेकिन इसी वस्तु का उपयोग किसी अन्य व्यक्ति के लिए है, जैसे कि पुराने न्यूज़पेपर। ये जो पुराने न्यूज़पेपर है वो आपके लिए उपयोगी नहीं है, लेकिन इस पुराने न्यूज़पेपर को रद्दी वाला खरीद कर ले जाता है। वहीं कांच, टूटे फूटे कांच के सामान और प्लास्टिक के टूटे फूटे सामानों को कबाड़ी वाला खरीद कर ले जाता है। यानी प्लास्टिक और कांच के टूटे फूटे सामान आपके लिए अनुपयोगी हैं, वहीं यह कबाड़ी वाले के लिए उपयोगी है। कबाड़ी वाले के लिए उपयोगी क्यों है? क्योंकि कबाड़ी वाले के लिए ये क्या है? आय का स्रोत है। तो बच्चों, कहीं ना कहीं कचरे का सीधा संबंध वस्तु के उपयोग और अनुपयोग से है, या इसको हम इस तरह से कह सकते हैं कि कोई भी वस्तु जो है वो उपयोगी है या अनुपयोगी है, इस बात पर निर्भर करता है कि वह कचरा होगी या नहीं। यानी कचरा का सीधा संबंध वस्तु की उपयोगिता और अनुपयोगिता से है। जो वस्तु आपके लिए उपयोगी है वह कचरा नहीं है, और जो वस्तु आपके लिए अनुपयोगी है वह आपके लिए कचरा है। तो कोई भी वस्तु कब कचरा हो सकती है? ऐसी वस्तु जिसका बहुत लंबे समय से हमने उपयोग नहीं किया, ऐसी वस्तु जो खराब हो चुकी है, ऐसी वस्तु जो वर्थलेस है, यानी जिसका किसी भी प्रकार का कोई उपयोग ही नहीं है, या जिसकी आपको आवश्यकता ही नहीं है, जो अनवांटेड है। तो ये सारी वस्तुएँ जो आपके लिए अनुपयोगी हैं वो सब क्या है? कचरा है। कचरे को इकट्ठा कर कचरे वाले को दे देना ही क्या इसका समाधान है, या हम व्यक्तिगत रूप से अपने ही घर पर इस कचरे के लिए कुछ समाधान ढूंढ सकते हैं? हमने जाना कि हमारे द्वारा किए जाने वाले विभिन्न कार्यों से किस प्रकार के कचरे उत्पन्न होते हैं। कचरा यानी ये सभी वस्तुएँ जो कि हमारे किसी उपयोग की नहीं है, वो सभी क्या है? कचरा है। अब हम यह जानते हैं कि दिन भर में हम कचरे की कितनी मात्रा उत्पन्न करते हैं। तो चलिए इस बात को जानने के लिए एक क्रियाकलाप करते हैं।
18.2 कितना कचरा, कैसा कचरा? दिन भर में हम कचरे की कितनी मात्रा निकालते हैं? आइए इसका पता लगाएँ। क्रियाकलाप एक एक मध्यम आकार की बाल्टी लें। इसमें एक दिन के लिए अपने घर से निकलने वाले कचरे को इकट्ठा करें। यह मात्रा आपके परिवार द्वारा एक दिन में निकाले गए कचरे की मात्रा होगी। इस प्रकार आप अपने आसपास में रहने वाले लोगों तथा कॉलोनी, शहर, गाँव में रहने वाले लोगों के द्वारा निकाले जाने वाले कचरे की लगभग मात्रा का अनुमान लगा सकते हैं। सोचिए कि अगर इतना कचरा रोज निकलकर एक जगह इकट्ठा हो तो क्या होगा? इससे कौन-कौन सी समस्याएँ उत्पन्न होंगी?
इस कचरे व इससे जुड़ी समस्याओं का निपटारा कैसे किया जा सकता है? अगर आप कुछ दिनों तक अपने घरों से निकलने वाले कचरे को देखें तो आप पाएँगे कि इसमें अधिकांश मात्रा सब्जियों व फलों के छिलकों और बची हुई खाद्य सामग्री की होती है। क्या यह कचरा लंबे समय तक ऐसे ही बना रहता है? आपने भी अनुभव किया होगा कि इस प्रकार का कचरा थोड़े समय बाद सड़ गल जाता है। सड़ने गलने की प्रक्रिया सूक्ष्म जीवों के कारण संपन्न होती है। इस प्रक्रिया में सूक्ष्म जीव इस कचरे में उपस्थित जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल पदार्थों में बदल देते हैं। यह प्रक्रिया अपघटन कहलाती है। इस प्रकार के कचरे को जैविक रूप से नष्ट होने वाला जैव निम्नीकृत कचरा कहते हैं। घरेलू कचरे में बहुत सारे पदार्थ ऐसे होते हैं जो बहुत लंबे समय के बाद भी वैसे ही बने रहते हैं, जैसे प्लास्टिक का सामान, पॉलीथीन, धातु, कांच, इलेक्ट्रॉनिक पदार्थ आदि। अतः वो कचरा जो जीवों द्वारा अपघटित नहीं हो सकता, उन्हें जैव अनिम्नीकृत कचरा कहते हैं। आपके विचार से इनका आगे क्या होता होगा? सामान्य तौर पर हम इस कचरे को या तो किसी एक जगह पर फेंक देते हैं या फिर कबाड़ी को बेच देते हैं। अभी तक हमने अपने घरों से निकलने वाले कचरे की ही बात की है। घर के अलावा और भी स्थान हैं जहाँ से प्रतिदिन काफी मात्रा में कचरा निकलता है। इन स्थानों में औद्योगिक प्रतिष्ठान, चिकित्सालय, बाजार व शासकीय व अन्य संस्थान शामिल हैं। हमारे घरों से तो कबाड़ी कचरा ले जाता है, पर इन संस्थानों से निकलने वाले कचरे का क्या होता होगा? घरों से इकट्ठे किए गए कचरे का कबाड़ी क्या करते होंगे?
बच्चों, आपने देखा कि दिन भर की क्रियाकलाप के दौरान एक परिवार कितनी मात्रा में कचरा निकालता है। तो सोचिए, वहीं हमारे गली मोहल्ले में इतने सारे परिवार रहते हैं और इस पूरे भारत देश में इतने सारे परिवार हैं, तो इन परिवारों के द्वारा कितनी मात्रा में कचरा बाहर निकलता होगा। तो इस घरेलू कचरे को केवल कबाड़ी वाले को दे देना ही इसका एकमात्र समाधान है, या फिर इस कचरे को उचित रूप से प्रबंधन करने के लिए कुछ करने की हमें आवश्यकता है। घरेलू कचरे में अधिकांश कचरे जो होते हैं उनको हम प्रबंधित करके, अपघटित करके सड़ा सकते हैं, यानी उस कचरे को हम घरेलू स्तर पर ही उसका उचित प्रबंधन कर सकते हैं और इसकी अति आवश्यकता है। चलिए आगे अब देखते हैं कि ये जो कचरा है, कचरे को कबाड़ी वाला तो ले गया, आगे वो क्या करता है। यानी ये जो कचरा है आपके घर से तो चला गया, आपके घर से जाने के बाद इस कचरे का क्या होता है।
बच्चों, आप यहाँ देख पा रहे हैं कि कचरा है, इस कचरे का कलेक्शन किया गया। कलेक्शन के बाद उसको सेग्रीगेशन किया गया। सेग्रीगेशन यानी पृथक्करण, यानी कचरा जो उत्पन्न हुआ इस कचरे को अलग-अलग माध्यमों से इकट्ठा किया गया, यानी कलेक्शन किया गया। फिर इस कचरे का पृथक्करण किया गया। पृथक्करण किस आधार पर किया गया? ऐसा कचरा जिसका पुनः उपयोग किया जा सकता है और पुनः चक्रण कर पुनः उपयोगी वस्तुएं जिससे बनाई जा सकती हैं, उसके आधार पर कचरे को अलग-अलग भागों में क्या किया जाता है, बांटा जाता है, जिसे हम पृथक्करण या सेग्रीगेशन कहते हैं। कचरों के सेग्रीगेशन या पृथक्करण के लिए उसे ट्रीटमेंट देना पड़ता है, यानी उपचार करना होता है। इस उपचार के लिए इस कचरे को एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाना होता है, यानी ट्रांसपोर्ट, और उसके बाद जो कचरा जिसका ट्रीटमेंट नहीं किया जा सकता उसको डिस्पोज किया जाता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आपको एक श्रृंखला दिख रही है जिसमें पहला है कचरा यानी WASTE, दूसरा कलेक्शन यानी इसका इकट्ठा करना, तीसरा पृथक्करण यानी सेग्रीगेशन यानी कचरों को अलग-अलग करना, उसके बाद इन अलग-अलग किए गए कचरों को परिवहन यानी ट्रांसपोर्टेशन के द्वारा ट्रीटमेंट यानी उपचार के लिए पहुंचाना और उसके बाद उस कचरे को क्या कर देना, डिस्पोज कर देना।
हम प्रतिदिन विभिन्न गतिविधियाँ करते हैं, जिसके दौरान कई ऐसे पदार्थ उत्पन्न होते हैं जो हमारे लिए अनुपयोगी हो जाते हैं। इन पदार्थों को हम अपशिष्ट पदार्थ यानी WASTE मटेरियल या कचरा यानी गार्बेज कहते हैं। अपशिष्ट पदार्थ जैव निम्नीकरणीय यानी बायोडिग्रेडेबल या अजैव निम्नीकरणीय यानी नॉन बायोडिग्रेडेबल हो सकते हैं। यदि किसी पदार्थ का जैविक प्रक्रम से यानी एंजाइम की सहायता से अपघटन किया जा सकता है तो वह जैव निम्नीकरणीय कहलाता है। लेकिन यदि किसी पदार्थ का जैव प्रक्रम से अपघटन नहीं किया जा सकता तो वह अजैव निम्नीकरणीय कहलाता है। हमारी जीवन शैली में सुधार के साथ कचरे की मात्रा भी बढ़ गई है। साधारणतः कचरे का निपटान करने के लिए इसे खुले मैदान में फेंक दिया जाता है। इसके कारण हमें गाँव तथा शहर में कचरे के ढेर दिखाई देते हैं। आमतौर पर जीवाणु जैविक निम्नीकरणीय कचरे का जैविक प्रक्रम से अपघटन करते हैं और प्राकृतिक तौर पर इन पदार्थों को सरल पदार्थों में परिवर्तित करते हैं। सरल पदार्थ पादपों द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं और इस प्रकार के कचरे का प्राकृतिक तौर पर निपटान होता है। यह प्रक्रिया मुख्य रूप से कवक और बैक्टीरिया द्वारा की जाती है, जो प्राकृतिक तौर पर जैव निम्नीकरणीय कचरे का अपघटन करके पर्यावरण की सफ़ाई में मदद करते हैं। लेकिन जब इन पदार्थों की मात्रा अत्यधिक होती है तो पर्यावरण में कई समस्याएँ उत्पन्न होती है, जैसे दुर्गंध, बीमारियों का संक्रमण इत्यादि।
अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ जैसे प्लास्टिक साधारणतः अक्रिय यानी इनर्ट होते हैं, इसलिए उनका पर्यावरण में विघटन नहीं होता। इसके कारण वे लंबे समय तक पर्यावरण में बने रहते हैं। इनके कारण समस्याएँ जैसे नालियों के बहाव में रुकावट, बाढ़, बीमारियों का फैलाव इत्यादि उत्पन्न हो सकती है। दोनों कारकों में वायु, जल तथा मृदा प्रदूषण भी होता है। मल यानी सीवेज के निपटान की उचित व्यवस्था न होने के कारण स्थानीय जलाशय और जल के अन्य स्रोत वाहित मल से प्रभावित होते हैं।
उद्योगों से निकलने वाले अपशिष्ट जिनमें गैस, कूड़ा कचरा, धातु के लवण एवं तरल अपशिष्ट सम्मिलित है, बिना उपचार यानी ट्रीटमेंट किए पर्यावरण में छोड़ दिए जाते हैं। खेतों से निकलने वाला जल जिसमें कीटनाशक और रासायनिक उर्वरक होते हैं, अक्सर स्थानीय जलाशय में एकत्रित होता है।
डीडीटी जैसे अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों के जल में मिलने से जल में पोषक तत्वों की अत्यधिक वृद्धि होती है। इससे जल में शैवाल की तेज़ी से वृद्धि होती है। इससे पानी में विघटित यानी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है तथा पानी की गुणवत्ता का ह्रास होता है। इसे ही हम सुपोषण यानी यूट्रोफिकेशन कहते हैं।
इससे जल में जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग यानी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड या बीओडी बढ़ जाती है, जिसके कारण जलीय जीवों को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाता और वे मर जाते हैं। जरा सोचिए, क्या जल प्रदूषण जैव आवर्धन यानी बायोमैग्निफिकेशन का कारण भी हो सकता है?
अपने दोस्तों या अध्यापक से इसके संदर्भ में चर्चा कीजिए। इन समस्याओं से बचने के लिए हमें कचरे का उचित तरीकों से प्रबंधन करना आवश्यक है। हमने देखा है कि पदार्थ जैव निम्नीकरणीय या अजैव निम्नीकरणीय हो सकते हैं। इसलिए हमें कचरे को पृथक करना चाहिए। इसके लिए हम दो प्रकार के कूड़ादान का प्रयोग कर सकते हैं। एक में हम जैव निम्नीकरणीय कचरा तथा दूसरे में अजैव निम्नीकरणीय कचरा एकत्रित कर सकते हैं। दोनों प्रकार के कचरे का निपटान भिन्न प्रकार से कर सकते हैं। बायोगैस प्लांट में जैव निम्नीकरणीय कचरे का सूक्ष्म जीवों की सहायता से बायोगैस तथा जैविक उर्वरक में परिवर्तन किया जा सकता है।
जैव निम्नीकरणीय कचरे को एक गहरे गड्ढे में प्राकृतिक रूप से अपघटन के लिए छोड़ दिया जा सकता है। इससे हम कंपोस्ट भी बना सकते हैं, जो खेती में तथा बगीचे में खाद के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। अस्पताल के अपशिष्ट पदार्थों के निपटान के लिए भस्मक यानी इंसिनरेटर का प्रयोग आवश्यक है, जिसमें कचरे को अत्यधिक ताप पर जलाया जाता है। जरा सोचिए, कचरे के निपटान के लिए इसे जलाना सही है या गलत? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, यह गलत है, क्योंकि इससे वायु प्रदूषण होता है। अजैव निम्नीकरणीय कचरे में से कुछ वस्तुओं को विभिन्न प्रकार के उपयोग में लाया जा सकता है। जैसे प्लास्टिक की जार में फूलों के पौधे उगाए जा सकते हैं तथा प्लास्टिक की बोतलों में इन पौधों के लिए पानी की व्यवस्था की जा सकती है। बक्सों का वस्तुओं को रखने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। इस तरह किसी वस्तु का बार-बार उपयोग करना पुनः उपयोग यानी रीयूज कहलाता है। कुछ पदार्थ जैसे प्लास्टिक, कांच, धातु इत्यादि का पुनः चक्रण यानी रिसाइकलिंग किया जा सकता है। इसमें वस्तुओं को ताप और दाब की सहायता से दूसरी वस्तुओं में परिवर्तित किया जाता है। घरेलू वाहित मल तथा उद्योगों से निकले तरल का वाहित मल उपचार संयंत्र यानी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की सहायता से उपचार करना आवश्यक है। इससे जल में स्थित उपद्रव्यों का सांद्रण कम हो जाता है, जिससे जल प्रदूषण कम होता है। अब आप अपने अध्यापक से चर्चा करके कचरा प्रबंधन के और तरीकों के बारे में पता कीजिए।
तो चलिए इन चरणों को एक एक करके हम देखते हैं। अभी तक हमने यह जाना कि कचरा क्या है। आइए अभी देखते हैं कि ये कचरा कहाँ कहाँ से इकट्ठा किया जाता है, या इस बात को हम ये कह सकते हैं कि कचरा कहाँ कहाँ उत्पन्न होता है, यानी सोर्सेस क्या हैं, टाइप्स ऑफ सोर्स कचरे के क्या हैं। तो आप यहाँ देखिए, सोर्सेस ऑफ WASTE, इसमें है डोमेस्टिक WASTE, पहला है डोमेस्टिक WASTE जिसे हम घरेलू कचरा भी कहते हैं, दूसरा है इंडस्ट्रियल WASTE जिसे हम औद्योगिक कचरा भी कहते हैं, तीसरा है बायोकेमिकल WASTE जो कि हॉस्पिटल से निकलता है, और चौथा है एग्रीकल्चर WASTE जो कि खेती किसानी के कामों के कारण उत्पन्न होता है, पांचवा है एनिमल WASTE और छठवां है न्यूक्लियर WASTE और सातवां प्रकार है मिनरल WASTE। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं बच्चों कि जो कचरे का जो सोर्स है, यानी कचरा जहाँ उत्पन्न होता है, उन उत्पन्न होने की ये सात जगहें आपको दिखाई दे रही हैं। Domestic waste, agriculture waste, biochemical waste, Agriculture waste, animal waste, nuclear waste और मिनरल वेस्ट। चलिए आइए एक एक करके इनको हम समझते हैं कि इसके अंतर्गत किस प्रकार के कचरे आते हैं। सबसे पहला है डोमेस्टिक वेस्ट। डोमेस्टिक वेस्ट को हम हिंदी में घरेलू कचरा कहते हैं, यानी वह कचरा जो हमारे और आपके घरों से निकलता है उसे हम घरेलू कचरा कहते हैं। तो घरेलू कचरा की श्रेणी में आप देखते हैं हम घर में विभिन्न प्रकार के फल और सब्जियों का उपयोग करते हैं, उसके छिलके कचरे की श्रेणी में आएँगे। वहीं हमारे घरों में पुराने न्यूज़पेपर, पुरानी टीवी, गत्ते, कार्डबोर्ड, विभिन्न प्रकार की पॉलीथीन्स और टूटा हुआ चश्मा, प्लास्टिक के बहुत सारे टूटे फूटे सामान जैसे कि चेयर, खिलौने या फिर कांच, कांच और कांच के टूटे हुए बहुत सारी वस्तुएँ जैसे बोतलें या बर्नियाँ। इसी प्रकार से धातुएँ भी, जैसे कि घर में कोई पुराना प्रेस है वो ख़राब हो गया है तो वो भी किसमें आएगा, कचरे में आएगा। यानी इस तरह से ये सारी वस्तुएँ जो आपके उपयोग की नहीं हैं, जो हमारे घरों में होती हैं, ये घरेलू कचरा या डोमेस्टिक वेस्ट के अंतर्गत आती हैं। अब दूसरा प्रकार है आपका इंडस्ट्रियल वेस्ट, जिसको हिंदी में कहते हैं औद्योगिक कचरा। औद्योगिक कचरा उद्योग, आप सभी जानते हैं बच्चे कि हम अपने दैनिक जीवन में बहुत सारी वस्तुओं का उपयोग करते हैं और ये सभी वस्तुएँ हमको हमारे इंडस्ट्री या उद्योग से बनकर मिलती हैं, यानी इन सभी वस्तुओं को बनाने के लिए इंडस्ट्री या कारखाने लगाए जाते हैं। बहुत सारी वस्तुएँ कारखानों में बनाई जाती हैं। तो जब कारखानों में इन वस्तुओं को बनाया जा रहा होता है तो उस समय बहुत सारा वेस्ट मटेरियल बाहर निकलता है, जो कि जो कि हवा, पानी और मृदा में मिला दिया जाता है। तो हवा, पानी और मृदा में उद्योगों के द्वारा छोड़ दिया जाने वाला जो कचरा होता है वही औद्योगिक कचरा या इंडस्ट्रियल वेस्ट कहलाता है। आपने इस तरह का कोई उद्योग अपने आसपास देखा ही होगा, तो आप जाकर पता करें कि उस इंडस्ट्री के द्वारा किस प्रकार से वायु, जल और मृदा में कचरा फैल रहा है। तीसरा प्रकार है बायोकेमिकल वेस्ट। बच्चों, बायोकेमिकल वेस्ट के अंतर्गत आते हैं hospitals, nursing homes, pathology labs और मेडिकल क्लिनिक्स। आप इन सभी को अच्छी तरीके से जानते हैं। पैथोलॉजी लैब में हम विभिन्न प्रकार के जांच करवाते हैं, जैसे खून से संबंधित, मूत्र से संबंधित। तो इन जांच को कराने के लिए विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का उपयोग किया जाता है। वहीं हॉस्पिटल में भी विभिन्न प्रकार का ट्रीटमेंट दिया जाता है, तो इस ट्रीटमेंट के लिए भी विभिन्न प्रकार के उपकरणों का उपयोग किया जाता है।
हम विभिन्न प्रकार की दवाइयों को खाते हैं और इन दवाइयों की जो रैपर होते हैं जिसे हम फेंक देते हैं वो भी क्या है? कचरा है। तो कहने का मतलब कि ये जो बायोकेमिकल WASTE है, ये बायोकेमिकल WASTE कहाँ से निकल रहे हैं? हॉस्पिटल, पैथोलॉजी लैब और नर्सिंग होम से। और इसके अंतर्गत क्या-क्या आ रहा है? तो इसके अंतर्गत आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दस्ताने, सुई जिसे हम सिरिंज कहते हैं, ग्लूकोज की बहुत सारी बॉटलें, कुछ खराब उपकरण जिनका उपयोग टेस्ट करने के लिए किया जाता है, दवाइयाँ, दवाइयों के रैपर्स, ये सभी क्या हैं? बायोकेमिकल WASTE हैं। चौथा प्रकार एग्रीकल्चर WASTE। बच्चों, कृषि से संबंधित कार्यों को करने के दौरान भी कुछ कचरा उत्पन्न होता है। कृषि से संबंधित कार्य करने के लिए किसान को भी बहुत सारे उपकरणों का और बहुत सारी दवाइयों का भी उपयोग करना होता है, कीटनाशी का उपयोग करते हैं वो। तो जब वे इसका उपयोग कर लेते हैं तो जो वस्तुएँ उनके लिए उपयोगी नहीं होती है वो क्या हो जाती है? कचरे के रूप में इकट्ठे हो जाती हैं। यानी कृषि के कार्यों को करने के दौरान भी कचरा उत्पन्न होता है, जैसे कि खराब फसल या खराब फल, या फिर कह सकते हैं कि कृषि कार्य करने के पश्चात, फसल की कटाई कर लेने के पश्चात जो अवशेष उस खेत में रह जाते हैं वो भी एक तरह से क्या है? कचरा है। कचरे का पांचवा प्रकार है एनिमल WASTE। आप यहाँ समझ ही गए होंगे, एनिमल WASTE का मतलब है पशुओं के द्वारा उत्पन्न किए जाने वाला कचरा। इस प्रकार का कचरा जनरली घरों में पाले जाने वाले पशुओं से या फिर जहाँ पर पशुओं को एक साथ रखा जाता है, जैसे कि अस्तबल में या फिर गोठानों में जहाँ पर कि गायों और भैंसों को एक साथ रखा जाता है, वहाँ पर भी ये कचरा उत्पन्न होता है। क्योंकि पशुओं की देखभाल करने के लिए भी, उन्हें पोषण देने के लिए, ऊर्जा देने के लिए उन्हें खाना खिलाना होता है, तो खाने के कुछ अवशेष बचते हैं, वो भी क्या है? कचरा है। इन पशुओं की देखभाल करने के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए उन्हें समय-समय पर मेडिकल ट्रीटमेंट दिया जाता है, तो मेडिकल ट्रीटमेंट देने के लिए अलग-अलग प्रकार के उपकरण उपयोग में लाए जाते हैं। साथ ही पशु घर में पशुओं की देखभाल और उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का उपयोग किया जाता है, जो कि एक समय के बाद अनुपयोगी हो जाती हैं। तो ये सभी कचरे, ये सभी कचरे क्या कहलाएंगे? एनिमल WASTE। और एनिमल यानी पशुओं के द्वारा निकाला गया अपशिष्ट पदार्थ भी इसके अंतर्गत आता है। छठवां प्रकार है न्यूक्लियर WASTE। इस प्रकार का जो WASTE होता है वो न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकलता है। इसके अंतर्गत देखिए, आपको एक न्यूक्लियर पावर प्लांट दिखाई दे रहा है। इस न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकलने वाला जो कचरा होता है वो कौन है? रेडियो एक्टिव मिनरल्स और मेटल्स होते हैं, जो कि बहुत अधिक रिएक्टिव होते हैं, जो बहुत अधिक रिएक्शन करते हैं। और इस प्रकार के जो कचरे होते हैं वह हम मानव जीवन या अन्य जीवों के जीवन के लिए और हमारे पूरे पर्यावरण के लिए बहुत अधिक नुकसानदायक हैं, क्योंकि यह बहुत तेजी से क्रिया करते हैं।
सातवां प्रकार मिनरल WASTE. मिनरल WASTE तो इस प्रकार का जो WASTE है वो औद्योगिक क्षेत्रों के कारण उत्पन्न होता है। औद्योगिक क्षेत्रों में बहुत अधिक मात्रा में हैवी मेटल्स का उपयोग किया जाता है, जैसे कि आर्सेनिक, कैडमियम। तो इस प्रकार के जो हैवी मेटल्स होते हैं वे या तो पानी में घुल जाते हैं या जहरीली गैसों के रूप में वातावरण में चले जाते हैं। यानी ये जो मिनरल WASTE है ये उद्योगों के माध्यम से फैलाए जाते हैं। तो बच्चों, अभी हमने देखा कि WASTE जो होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं, यानी कचरा जो है वो अलग-अलग जगहों पर उत्पन्न हो रहा है और इन्हीं अलग-अलग जगहों से इन कचरों को इकट्ठा किया जाता है। अब इस कचरे को इकट्ठा करने के पश्चात इस कचरे को अलग-अलग भी किया जाता है, क्योंकि आप ये बात भली भांति जानते हैं कि सभी कचरे को एक साथ हमको नहीं रखना चाहिए। आपके घर पे जब वो गाना बजाते हुए सुबह सुबह गाड़ी आती है तो वो भी आपसे यही कहते हैं कि कचरे को आपको अलग-अलग रखना है। कैसे कचरे को? गीले कचरे को अलग रखना है और सूखे कचरे को अलग रखना है। इसी प्रकार से ऐसा कचरा जिसका पुनः उपयोग किया जा सकता है उसे अलग रखना है और ऐसा कचरा जिसका पुनः उपयोग नहीं किया जा सकता है उसे अलग रखना है। यानी कचरे के सेग्रीगेशन यानी पृथक्करण के लिए अलग-अलग आधार हो सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि सेग्रीगेशन या पृथक्करण क्यों करना है और इसके क्या-क्या आधार हो सकते हैं। सेग्रीगेशन या पृथक्करण करना भी जरूरी है ताकि उस कचरे का पुनः उपयोग किया जा सके। कचरे का प्रकार कैसा है, यानी कचरा किस प्रकार का है, इसके आधार पर सेग्रीगेशन या पृथक्करण किया जाता है। तो हम चलिए बच्चों, हम देखते हैं कि कचरे के कौन-कौन से प्रकार हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, सबसे पहला है कचरे के प्रकारों में on the basis of amount of moisture, यानी ऐसा कचरा जिसमें मॉइस्चर उपस्थित हो तो उसके आधार पर कचरे को दो भागों में बांटा गया है, वेटेड और ड्राई। दूसरा प्रकार है आपका फॉर्म ऑफ WASTE, यानी कचरे का क्या प्रकार है, क्या वो सॉलिड है, क्या वो लिक्विड है या वो गैसियस फॉर्म में है। तीसरा प्रकार, मानव जीवन पर और पर्यावरण पर उसका कितना प्रभाव पड़ रहा है, यानी effect of waste on human life and on the environment. उसके आधार पर कचरे को दो भागों में बांटा गया है, एक है हानिकारक और दूसरा कम हानिकारक, जिसे अंग्रेजी में कहा जा सकता है हैजार्डियस और नॉन हैजार्डियस। चौथा प्रकार WASTE की प्रॉपर्टी, यानी जो कचरा है उसकी क्या प्रकृति है, ये जो कचरा है इसकी क्या विशेषताएं हैं, इसके आधार पर कचरे को दो भागों में बांटा गया है, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। बायोडिग्रेडेबल मतलब जैव निम्नीकृत और नॉन बायोडिग्रेडेबल मतलब जैव अनिम्नीकृत। तो आप यहाँ पर ये देख पा रहे हैं कि ये इतने प्रकार के कचरे आपके आसपास दिखाई दे रहे हैं। चलिए इन कचरों के प्रकारों को एक एक करके हम समझते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि इन कचरों में से कितने प्रकार के कचरे हम अपने घरों से निकालते हैं और कौन-कौन से उद्योगों से निकलते हैं। सबसे पहला कचरा है आपका नमी के आधार पर, on the basis of amount of mixture, यानी किसी भी कचरे में जो नमी उपस्थित है उस नमी की उपस्थिति के आधार पर कचरे को दो भागों में बांटा गया है, एक है वेट और दूसरा है ड्राई। वेट यानी गीला कचरा और ड्राई मतलब सूखा कचरा। देखिए आपको यहाँ दिखाई दे रहा है गीला कचरा और सूखा कचरा। गीला कचरा मतलब हम अपने घरों में सब्जियों के छिलके उतारते हैं, फलों के छिलके, और उसके बाद उसका उपयोग करते हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ मात्रा में पानी यानी नमी उपस्थित होता है। तो इसी प्रकार का जो कचरा होता है वो गीला कचरा कहलाता है। घर में अगर आप बागवानी करते होंगे तो आपके यहाँ जो पत्ते हैं जो कैसे हैं, पानी में भीग गए हैं, वो भी किसके अंतर्गत आएगा? गीले कचरे में। गीला कपड़ा, गीला पेपर, ये सब किसके अंतर्गत आएंगे? गीले कचरे के अंतर्गत। और सूखा कचरा जैसे टूटी हुई कांच की बोतल, प्लास्टिक के सामान, धातुएं या मेटल्स जो आपके घरों से बाहर निकल रहे हैं, ये सभी चीज़ें किस में आएंगे? सूखे कचरे में। आपने ये भी देखा होगा कि जब गाड़ी वाले आते हैं आपके घरों में कचरा लेने के लिए तो वे कहते हैं कि गीला कचरा और सूखा कचरा दोनों को अलग रखिए। और इसके लिए नगर निगम के माध्यम से आपको दो तरह के कचरे के डिब्बे दिए गए होंगे। आपके घरों में ये दो तरह के कचरे के डिब्बे ज़रूर होंगे, देखिएगा कौन-कौन से रंग के हैं। एक रंग है हरा और दूसरा रंग है नीला। क्या आप जानते हैं कि हरे रंग के डब्बे में किस तरह का कचरा डालना है और नीले रंग के डब्बे में किस तरह का कचरा डालना है? बिल्कुल सही, हरे रंग के कचरे में नमी युक्त यानी वेटेड कचरे को डालना है और नीले रंग के डब्बे में ऐसे कचरे को डालना है जो सूखा है। गीला कचरा और सूखा कचरा दोनों को अलग-अलग इसलिए रखा जाता है ताकि जब इन दोनों को पृथक किया जाए, यानी कि जब सेग्रीगेशन किया जाता है तो सूखे कचरे को आगे पुनः रिसाइकल करके नई वस्तु का निर्माण किया जा सकता है और जो गीला कचरा है उस गीले कचरे को हम घर, अपने ही घर पर यानी घरेलू स्तर पर ही उसका उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि जो गीला कचरा होता है वह बहुत जल्दी क्या हो जाता है, सड़ सकता है, लेकिन सूखा कचरा सड़ता नहीं है। फॉर्म ऑफ WASTE यानी कचरे का प्रकार, इसके आधार पर कचरे को तीन भागों में बांटा गया है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड WASTE यानी ठोस कचरा, ठोस कचरा जिसको हम आंखों से देख सकते हैं, जो हमको आसानी से दिखाई देता है। इस तरह के कचरे हमारे घरों से, उद्योगों से और हॉस्पिटल से भी निकलते हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि हमारे घरों से निकलने वाले कचरे गत्ता, कार्डबोर्ड, पॉलीथीन, प्लास्टिक, ये सभी सॉलिड कचरे के उदाहरण हैं। लिक्विड WASTE, इस प्रकार का जो कचरा होता है वो औद्योगिक क्षेत्रों के कारण अत्यधिक मात्रा में निकलता है। आप सभी जानते हैं कि इंडस्ट्री में नई-नई वस्तुओं या खाद्य पदार्थों को बनाने के लिए कच्चे माल का उपयोग किया जाता है। ये इन कच्चे माल से जब वो वस्तु का निर्माण हो जाता है तो कुछ WASTE पदार्थ जो होते हैं वो हवा में छोड़ दिए जाते हैं, तो कुछ पानी में छोड़ दिए जाते हैं और कुछ यूँ ही मिट्टी में छोड़ दिए जाते हैं। यानी कि औद्योगिक जो WASTE है उसके कारण लिक्विड WASTE भी बाहर निकलता है और इस लिक्विड WASTE को पानी में मिला दिया जाता है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में केमिकल होता है। तीसरा प्रकार गैसियस, जैसे कि मैंने अभी बताया कि इंडस्ट्री में जब नए पदार्थों का निर्माण किया जाता है तो उस समय बहुत अधिक मात्रा में धुआँ बाहर निकलता है और ये जो धुआँ होता है यही क्या है, गैसियस WASTE है। कचरे का तीसरा प्रकार, और यह तीसरा प्रकार है मानव के जीवन या अन्य जीवों के जीवन पर पड़ने वाले प्रभाव और पर्यावरण पर पड़ने वाले प्रभाव के आधार पर, या इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि WASTE का जो इफेक्ट है वो मानव के जीवन पर और पर्यावरण पर कितना पड़ रहा है उसके आधार पर कचरे को दो भागों में बांट दिया गया। पहला है हैजार्डियस और दूसरा है नॉन हैजार्डियस। हैजार्डियस जो WASTE है वो बहुत अधिक कैसे होते हैं, खतरनाक होते हैं। इसके कारण बहुत अधिक डेंजर भी होता है, बहुत अधिक रिस्क भी होता है। ये जो कचरे होते हैं ये रिएक्टिव होते हैं, ये बहुत अधिक क्रिया, क्रियाशील होते हैं। ये जो हैजार्डियस WASTE हैं ये तुरंत क्रिया करके हमारे पर्यावरण में उपस्थित मिट्टी, हवा और पानी को प्रदूषित भी कर देते हैं। यानी ऐसा WASTE जो बहुत अधिक रिएक्टिव हो, बहुत अधिक हानिकारक हो, ऐसे WASTE को हैजार्डियस या हानिकारक WASTE या कचरे के अंतर्गत रखा गया है। नॉन हैजार्डियस यानी ऐसा कचरा जो कम हानिकारक है या जिससे बहुत अधिक मात्रा में नुकसान नहीं होता है, उसे नॉन हैजार्डियस WASTE के अंतर्गत रखा गया है। कचरे का अगला प्रकार है न्यूक्लियर WASTE। न्यूक्लियर WASTE, इस प्रकार का जो WASTE होता है वह न्यूक्लियर पावर प्लांट के द्वारा निक-, के द्वारा निकाला जाता है। न्यूक्लियर पावर प्लांट में बहुत अधिक मात्रा में रेडियो एक्टिव पदार्थों का उपयोग किया जाता है और ये रेडियो एक्टिव पदार्थ जो होते हैं वो मिनरल्स या मेटल्स के फॉर्म में होते हैं।
ये बहुत अधिक क्रियाशील होते हैं और इस रेडियो एक्टिव प्लांट से निकलने वाले न्यूक्लियर WASTE का बहुत अधिक नुकसान हमारे पर्यावरण और मानव जीवन पर पड़ता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि न्यूक्लियर WASTE जो होता है वो सबसे अधिक नुकसानदायक है। कचरे का अन्य प्रकार है जो कचरा सड़ सकता है और जो कचरा सड़ नहीं सकता, उसके आधार पर हम कचरे को उसकी प्रकृति के आधार पर दो भागों में बांट सकते हैं, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। बायोडिग्रेडेबल जिसे कि हम जैव निम्नीकृत कचरा कहते हैं और नॉन बायोडिग्रेडेबल जिसे कि हम जैव अनिम्नीकृत कचरा कहते हैं। बायोडिग्रेडेबल या जैव निम्नीकृत ऐसे कचरे होते हैं जो सड़ जाते हैं। आपने देखा होगा कि जितने भी प्रकार के कचरे आपके घर में निकल रहे हैं उसमें से कुछ कचरे जो हैं कुछ समय के पश्चात अपने आप सड़ गल जाते हैं, वहीं कुछ अन्य कचरे जो होते हैं वो वैसे के वैसे ही बने रहते हैं। तो ऐसे कचरे जो जो नमी युक्त होते हैं वो एक समय के पश्चात स्वयं से सड़ और गल जाते हैं। उनको सड़ाने और गलाने के लिए माइक्रोब्स यानी सूक्ष्म जीव सहायता करते हैं और ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो इन कचरों में उपस्थित जटिल कार्बनिक पदार्थ को सरल कार्बनिक पदार्थ में बदलते हैं और यह क्रिया अपघटन कहलाती है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ऐसा कचरा जो सूक्ष्म जीवों की उपस्थिति के कारण सड़ता और गलता है उसे हम जैव निम्नीकृत कचरा कह सकते हैं। वहीं ऐसा कचरा जो लंबे समय तक वैसा का वैसा ही बना रहता है, जो सड़ता गलता नहीं है, जो सूक्ष्म जीवों की उपस्थिति के कारण सड़ता नहीं है, वह कहलाता है जैव अनिम्नीकृत यानी नॉन बायोडिग्रेडेबल WASTE। आप स्वयं अपने घर पर देखिए, आपके घर पर निकलने वाले कचरे में से अधिकांश कचरा या कह सकते हैं कि 50% जो कचरा है वो बायोडिग्रेडेबल होता है। यानी हमारे घर से जितना भी कचरा हम निकाल रहे हैं उस कचरे का 50% कचरा जो है हम अपने ही घर पर डिस्पोज कर सकते हैं या उसका हम अपघटन की क्रिया करके कचरे को सड़ा सकते हैं। और जो कचरा बायोडिग्रेडेबल जो कचरा है वो सड़ने के पश्चात उस प्रकार के कचरे का पुनः उपयोग भी किया जा सकता है। जैसे सब्जियों के छिलके को सड़ने के पश्चात उससे खाद बनाई जा सकती है। यानी घरेलू कचरे के अधिकांश कचरे को हम पुनः उपयोग में ला सकते हैं। अच्छा बच्चों, इन सभी WASTE के अलावा आपके घर में TV, pen drive, computers, mobile, telephones, chips, ये सभी होंगे। ये सबको आप इन सातों कचरों की श्रेणी में से कहाँ रखेंगे? क्या ये कचरा कुछ अलग प्रकार का कचरा है?
जी हाँ, इस कचरे को हम एक अलग श्रेणी में रख सकते हैं जिसे हम नाम दे सकते हैं ई WASTE. ई WASTE यानी इलेक्ट्रॉनिक WASTE. आजकल आप देख रहे हैं हम सभी कंप्यूटर का, मोबाइल का और विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का उपयोग कर रहे हैं और ये सभी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस एक समय के बाद हमारे लिए अनुपयोगी हो जाते हैं और अनुपयोगी हुए यानी ये कचरा हो गए। तो इस प्रकार का कचरा जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वह क्या कहलाएगा? ई WASTE. तो ये ई WASTE भी एक अन्य प्रकार का कचरा है, यानी हम ये कह सकते हैं कि सोर्सेस ऑफ WASTE जो हैं वो आठ प्रकार के हैं। Domestic waste, industrial waste, biochemical waste, agriculture waste, animal waste, nuclear waste, mineral waste और एट लास्ट ई WASTE. और ये सब कहाँ से निकल रहे हैं? उद्योगों से या फिर घरों से। हमारे घरों से विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जैसे कि TV, mobile, pen drive, chips, CD, DVD, ये सभी भी कचरे के रूप में बाहर निकलते हैं। तो ये जो कचरा है वह इलेक्ट्रॉनिक कचरा कहलाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये विभिन्न प्रकार के जो वस्तुएं आपको यहाँ दिखाई दे रही हैं ये सभी क्या हैं? इलेक्ट्रॉनिक WASTE हैं। ये जो इलेक्ट्रॉनिक WASTE हैं ये हमारे घरों से या उद्योगों से ही बाहर निकलते हैं और इनको डिस्पोज करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि ये अपने आप सड़ते और गलते नहीं हैं और इन्हें डिस्पोज करने में सालों लगते हैं।